हेलो फ्रेंड्स, Poonam's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ बीन्स और आलू की सूखी मसालेदार सब्जी की रेसिपी। ये सब्जी बहुत ही झटपट बनके तैयार हो जाती है और बहुत ही कम चीज़ों से ये बन जाती है। दाल चावल के साथ या रोटी पराठे के साथ ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है और आप इसे बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बीन्स और आलू की मसालेदार सब्जी। beans aloo kisabji बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 250 ग्राम बीन्स। बीन्स को मैंने धोकर इस तरह लंबे टुकड़ों में काट लिया है। साथ में मैंने 200 ग्राम का एक बड़े साइज़ का आलू लिया है। आलू को भी मैंने धोकर छीलकर इस तरह लंबे टुकड़ों में काट लिया है। तो चलिए सब्जी बनाते हैं। अब एक कढ़ाई को हम मीडियम फ्लेम में गर्म होने रखेंगे और इसमें ऐड कर देंगे दो बड़े चम्मच तेल। अब तेल को हम दो मिनट के लिए गर्म होने देंगे और अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधी छोटी चम्मच जीरा और साथ में ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच सरसों। अब इन दोनों को हम क्रैकल होने देंगे। अब यहाँ पर जीरा और राई भुन गई है तो अब हम इसमें पाँच से छः कली लहसुन को बारीक टुकड़ों में काट कर ऐड कर देंगे। आप चाहें तो लहसुन को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। और अब इसमें ऐड कर देंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इन दोनों को हम एक मिनट के लिए भून लेंगे। इस सब्जी में हम प्याज टमाटर नहीं डालेंगे, बहुत ही सिंपल सब्जी है, फिर भी खाने में ये बहुत टेस्टी लगती है। अब यहाँ लहसुन और हरी मिर्च भुन गई है। अब हम इसमें बीन्स को ऐड कर देंगे और साथ में आलू को भी ऐड कर देंगे। अब बीन्स और आलू को हम दो मिनट तक मीडियम फ्लेम में फ्राई कर लेंगे। अब यहाँ पर मैंने बीन्स और आलू को दो मिनट तक फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक को ऐड कर देंगे। नमक को सब्जी में मिला लेंगे और अब हम सब्जी को ढक देंगे और लो फ्लेम में पाँच से छः मिनट के लिए पकने देंगे। आलू को हमें 90 परसेंट तक कुक कर लेना है और ढक्कन लगाने के बाद बीच में हम इसे एक से दो बार चला लेंगे। अब पाँच से छः मिनट बाद ढक्कन को हटाएँगे और सब्जी को चेक करेंगे। मैंने सब्जी को बीच में एक दो बार चला लिया था और यहाँ आलू भी 90 परसेंट तक कुक हो गए हैं। तो अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड कर देंगे। अब गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। अब ऐड करेंगे वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून धनिया पाउडर। अब मसालों को हम सब्जी में मिक्स कर लेंगे और मसालों को सब्जी के साथ एक मिनट तक भून लेंगे। गैस की फ्लेम को हमें लो ही रखना है। अब यहाँ पर मसाले भी भून गए हैं तो अब हम इसे ढककर फिर से दो मिनट के लिए लो फ्लेम में कुक करेंगे। इस तरह आलू भी पूरी तरह से पक जाएँगे। अब दो मिनट बाद ढक्कन को हटाएँगे और सब्जी को एक बार चला लेंगे। तो चलिए अब चेक करते हैं कि आलू पके हैं कि नहीं।
तो ये देखिए, आलू पूरी तरह से सॉफ्ट हो गए हैं और बीन्स भी पक गई है। बीन्स को हमें बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, बीन्स में हल्का सा क्रंच अच्छा लगता है। और अब लास्ट में सब्जी में ऐड कर देंगे आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और बारीक कटा हुआ हरा धनिया और सब्जी में इन्हें मिक्स कर लेंगे। अब बनके तैयार है बीन्स और आलू की सूखी मसालेदार सब्जी। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और सब्जी को सर्व कर लेंगे। आप इस सब्जी को रोटी, पराठे, दाल चावल किसी के भी साथ खा सकते हैं और बच्चों को टिफ़िन में देने के लिए भी ये सब्जी बहुत अच्छी है। इसी तरह से ज़रूर बनाकर देखें, ये सब्जी आपको बहुत पसंद आएंगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये बीन्स और आलू की सूखी मसालेदार सब्जी पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दें। और अभी तक आपने मेरे चैनल Poonam's kitchen को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।